अनुशासित युवा शक्ति पर निबंध। प्रासाद की चीर स्थिरता और उसकी दृढ़ता जिस प्रकार आधारशिला की मजबूती पर आधारित है, लघु पादपों का विशाल वृक्षत्व जिस प्रकार बाल्यावस्था के सिंचन और संरक्षण पर आश्रित होता है, उसी प्रकार युवक की सुख शांति में समृद्धिशालिता का संसार छात्रावस्था पर आधारित होता है। यह अवस्था नवीन वृक्ष की मृदु और कोमल शाखा है, जिसे अपनी मनचाही अवस्था में सरलता से मोड़ा जा सकता है। और एक बार जिधर आप मोड़ देंगे, जीवन भर उधर ही रहेगी। अवस्था प्राप्त विशाल वृक्षों की शाखाएँ टूट भले ही जाएँ, पर मुड़ती नहीं है, क्योंकि समय, अनुभव और जीवन के सुख दुख उन्हें कठोर बना देते हैं। अतः मानव जीवन की इस प्रारंभिक अवस्था को सच्चरित्रता और सदाचारिता आदि उपायों से सुरक्षित रखना प्रत्येक मनुष्य का परम कर्तव्य है। युवा शक्ति अबोधावस्था होती है। इसमें न बुद्धि परिष्कृत होती है और न विचार। माता पिता तथा गुरुजनों के दबाव से वह बालक कर्तव्य करना सीखता है। माता पिता तथा गुरुजनों की आज्ञाएँ ज्यों की त्यों स्वीकार करना ही अनुशासन कहा जाता है। अनुशासन का शाब्दिक अर्थ शासन के पीछे चलना है, अर्थात गुरुजनों और अपने पथ प्रदर्शकों के नियंत्रण में रहकर नियमबद्ध जीवन यापन करना तथा उनकी आज्ञाओं का पालन करना अनुशासन कहा जा सकता है। अनुशासनहीन विद्यार्थी न तो देश का सभ्य नागरिक बन सकता है और न अपने व्यक्तिगत जीवन में सफल हो सकता है। वैसे तो जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में अनुशासन परम आवश्यक है, परंतु विद्यार्थी जीवन के सफलता के लिए एकमात्र कुंजी है। आज की युवा शक्ति में अनुशासन का अभाव देखने में आता है।
आज का विद्यार्थी घर में माता पिता की आज्ञा नहीं मानता, उनके सदुपदेशों का आदर नहीं करता, उनके बताए गए मार्ग पर नहीं चलता। अनुशासनहीनता का मुख्य कारण माता पिता की ढिलाई है। माता पिता के संस्कार ही बच्चों पर पड़ते हैं। बच्चे की प्राथमिक पाठशाला घर पर होती है। वह पहले घर में ही शिक्षा लेता है, उसके बाद वह स्कूल और कॉलेज में जाता है। उसके संस्कार घर में ही खराब हो जाते हैं। पहले तो प्यार के कारण माता पिता कुछ करते नहीं, पर जब हाथी के दांत बाहर निकल जाते हैं तब उन्हें चिंता होती है। फिर वे अध्यापक और कॉलेजों की आलोचना करना आरंभ कर देते हैं। दूसरा कारण आज भी अपनी शिक्षा प्रणाली है। इसमें नैतिक और चारित्रिक शिक्षा को कोई स्थान नहीं दिया गया है। पहले विद्यार्थियों को दंड का भय रहता था, क्योंकि भय बिन होए न प्रीति। पर अब आप विद्यार्थियों को हाथ नहीं लगा सकते, क्योंकि शारीरिक दंड अवैध है। केवल जबानी जमा खर्च कर सकते हैं। इसमें विद्यार्थी बहुत तेज होता है। आप एक कहेंगे, वो आपको चार सुनाएगा। शिक्षा संस्थानों का कुप्रबंध भी छात्रों को अनुशासनहीन बनाता है। परिणाम स्वरूप कभी वे विद्यालय के अधिकारियों की आज्ञाओं का उल्लंघन करते हैं और कभी अध्यापकों की अवज्ञा। अधिकांश कक्षा भवन छोटे होते हैं और छात्रों की संख्या सीमा से भी अधिक की होती है। कॉलेजों में तो एक एक कक्षा में सौ सौ विद्यार्थी होते हैं। ऐसी दशा में न अध्ययन होता है और न अध्यापन। कभी कभी राजनैतिक तत्व विद्यार्थियों को भड़काकर कॉलेजों में उपद्रव करवा देते हैं। खाली दिमाग शैतान का घर वाली कहावत बिल्कुल ठीक है। कॉलेजों में छात्रों के दैनिक कार्य पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता। यदि उनके रोज़ाना पढ़ने लिखने की देखभाल हो और उसी पर उनकी वार्षिक उन्नति आश्रित हो तो विद्यार्थी के पास इतना समय ही नहीं रहेगा कि वे बेकार की बातों में अपना समय व्यतीत करें। दूसरी बात यह है कि कक्षाओं में छात्रों पर व्यक्तिगत ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उनकी कार्यप्रणाली पर कोई नियंत्रण होता है। देश में अनुशासन की पुनः स्थापना के लिए यह आवश्यक है कि हमारी शिक्षा प्रणाली व्यवस्था में नैतिक और चारित्रिक शिक्षा पर विशेष बल होना चाहिए, जिससे छात्र को अपने कर्तव्य और अकर्तव्य का ज्ञान हो जाए।
नैतिक शिक्षा का समावेश हाई स्कूल पाठ्यक्रम में सब प्रदेशों में किया जा रहा है। यह बहुत ही सराहनीय प्रयास है। हमारी शिक्षा प्रणाली में कक्षा एक से लेकर एमए तक के विद्यार्थियों के नैतिक उत्थान की शिक्षा की कोई व्यवस्था नहीं थी, सिवाय इसके कि वे कबीर और रहीम के नीति दोहे पढ़ ले, वह भी परीक्षा में अर्थ लिखने की दृष्टि से। दूसरी बात यह है कि शारीरिक दंड का अधिकार होना चाहिए, क्योंकि बालक तो माता-पिता की तरह गुरु के भय से ही अपने कर्तव्य का पालन करता है। तीसरी बात यह है कि माता-पिता को बचपन से ही अपने बच्चों के कार्यों पर कड़ी दृष्टि रखनी चाहिए, क्योंकि गुण और दोष संसर्ग से ही उत्पन्न होते हैं।